नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study 4 win में। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में sanskrit के 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो चलिए बिना किसी देरी के हम जल्दी से इन क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि अब आपके एग्जाम का टाइम बहुत ही करीब आ गया है और ज़्यादा टाइम वेस्ट करना अच्छी बात नहीं है। तो बस जल्दी से हम इस वीडियो को डिस्कस कर लेंगे। बस एक बात कहना चाहूँगी कि अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो चलिए देख लीजिए पहला क्वेश्चन आपका क्या है। पहला क्वेश्चन आपका है, वृहद कथा के लेखक कौन हैं? तो वृहद कथा के लेखक आपके हैं गुणाढ्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगमन विधि का सही क्रम क्या है? तो आगमन विधि का सही क्रम है उदाहरण, फिर प्रस्ताव, फिर निरीक्षण, फिर नियम निर्धारण और फिर उसके बाद परीक्षण। जैसे कि मैंने आपको बताया था गणित की वीडियो में भी कि आगमन विधि जो होती है तो आगमन विधि में क्या होता है कि पहले उदाहरण दिए जाते हैं और फिर नियम बनाए जाते हैं। तो इसका जो सही क्रम है वो यही होगा कि सबसे पहले आपको उदाहरण दिए जाएँगे, फिर प्रस्ताव, फिर निरीक्षण, फिर नियम निर्धारण और सबसे लास्ट में आपका आता है परीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, sanskrit शिक्षण की पद्धतियों के नाम बताइए। तो व्याकरण पद्धति, विश्लेषणात्मक पद्धति और अनुवाद पद्धति, ये sanskrit शिक्षण की तीन प्रमुख पद्धतियां हैं। अष्टाध्यायी के लेखक कौन हैं? तो अष्टाध्यायी के लेखक हैं पाणिनि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस प्रत्याहार के अंतर्गत कौन से वर्ण आते हैं? तो जस प्रत्याहार के अंतर्गत आपका ज, ब, ग, ड, द, ठीक है, ये वर्ण आपके जस प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं। ये जहां पर मैंने प्रत्याहार और माहेश्वर सूत्र का वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपको इसको लेकर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप अपने सारे डाउट्स को क्लियर करने के लिए वो वाले वीडियोस sanskrit की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वयम जलम पश्यामः का कर्मवाच्य क्या होगा? तो वयम, वयम चेंज होगा आपका अस्माभि में, जलम इसमें नो चेंज, और उसके बाद पाश्यामा का हो जाएगा पाश्यते। ठीक, तो इस तरीके से ये जो आपका कृतवाच्य है इसको हम कर्मवाच्य में बदल देंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, द्रस धातु विधिलिंग लकार मध्यम पुरुष बहुवचन का रूप क्या होगा? तो दृश धातु जो आपकी होती है, दृश मीन्स देखना, लेकिन इसका जो आपका रूप चलता है वो पश्यति करके चलता है। ठीक है, धातु आपकी दृश्य होती है लेकिन आपके जो रूप चलते हैं वो पश्यति, पश्यता, पश्यन्ति इस तरीके से चलते हैं। तो यहाँ बात की जा रही है विधिलिंग लकार की। तो विधिलिंग लकार के मध्यम पुरुष और बहुवचन का इसका जो रूप है वो बनेगा पश्येत। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, 19 को sanskrit में क्या कहेंगे? तो 19 को sanskrit में क्या कहा जाएगा? 19 को sanskrit में हम तीन तरीके से कह सकते हैं और लिख सकते हैं।
पहला तो हम कहेंगे नवदश यानी कि नौ और दस यानी कि उन्नीस हो गया। उसके बाद ऊन विंशति यानी कि जो विंशति यानी बीस में ऊन यानी एक कम, कहते हैं ना एक ऊना है, ऊना मतलब एक कम है, तो बीस में एक कम तो उन्नीस हुआ। और एकोन विंशति यानी एकोन विंशति जो एक ना हो बीस में, तो बीस में जो एक ना हो यानी बीस से एक कम हो तो क्या मतलब हो गया उन्नीस। तो इस तरीके से हम तीन शब्दों के द्वारा उन्नीस को प्रदर्शित कर सकते हैं, नवदश, ऊन विंशति और एकोन विंशति। संस्कृत गिनती से रिलेटेड हमारा वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल है। आपको अगर गिनती में कोई भी किसी भी तरीके का डाउट है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर संस्कृत की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको ये वीडियो मिल जाएगा। और गिनती का जो हमारा वीडियो है वो हमारे चैनल का टॉप मोस्ट वीडियो है, नंबर वन रैंकिंग पे इस टाइम हमारा वो वीडियो चल रहा है। तो अगर आपको गिनती में कहीं भी कोई भी दिक्कत है तो आप बिल्कुल जाइए और उसको सर्च कीजिए और आपको वो वीडियो अवेलेबल हो जाएगा। तो आप गिनती में अगर कोई डाउट है तो आप वहाँ से क्लियर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अभिज्ञान शाकुंतलम में कितने अंक हैं? तो अभिज्ञान शाकुंतलम में सात अंक हैं। करुण रस का स्थायी भाव क्या है? तो करुण रस का स्थायी भाव है शोक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन, वाक्यम रसात्यम रस, रसात्मकम काव्यम किस आचार्य का काव्य लक्षण है? मतलब ये किसने बोला है? तो ये आपका हो जाएगा विश्वनाथ का है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भाषा कौशल के कितने प्रकार हैं? तो भाषा कौशल के आपके चार प्रकार हैं, जिसमें आपका लिखना, पढ़ना, बोलना ये आ जाते हैं आपके, तो वही भाषा कौशल के आपके ये चार प्रकार हो जाएंगे। उसके बाद है त्वया पत्रम लिख्यते कर्मवाच्य को कृतवाच्य में परिवर्तित कीजिए। तो ये आपका क्या है? कर्मवाच्य है, इसको हमें किस में बदलना है? कृतवाच्य में बदलना है। तो इसका क्या हो जाएगा? तो जो त्वया है आपका वो त्वम में परिवर्तित हो जाएगा, पत्रम इसमें कोई चेंज नहीं होगा, और लिख्यते को हम लिख देंगे लिखशी, क्योंकि ये त्वम के हिसाब से यहाँ इसकी जो कर्ता के हिसाब से इसकी क्रिया बदलेगी, तो त्वयम पत्रम लिखशी हो जाएगा। जो आपका त्वया है वो त्वम में बदल जाएगा और लिख्यते है वो लिखशी में बदल जाएगा। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। झस प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण हैं। तो जो झस प्रत्याहार है इसके अंतर्गत आपके जो वर्ण आते हैं वो हैं झ, ब, घ, ड, ध, ज, ब, ग, ड, द. ठीक, ये आपके झस प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं। मैंने प्रत्याहार के वीडियो में ये आपको बताया है कि किस तरीके से आपको वर्णों को गिनना होता है, तो आप वो ज़रूर देख लीजिएगा। उत्तर पद प्रधान समास कौन सा है? तो उत्तर पद प्रधान समास आपका तत्पुरुष समास होता है, कि उत्तर पद यानी जिसमें दूसरा पद प्रधान होता है, तो दूसरा पद प्रधान किसमें होता है? तत्पुरुष समास में होता है। द्रस धातु में तुमुन प्रत्यय का प्रयोग करने पर क्या बनता है? तो बनेगा द्रष्टुम। द्रस धातु है, तुमुन प्रत्यय द्रष्टुम। किश अव्यय पद का अर्थ है, जो किल आपका अव्यय पद है उसका क्या मतलब है, उसका क्या अर्थ है? उसका अर्थ है अवश्य ही।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सर्वप्रथम किस भाषा में ध्वनि का वैज्ञानिक विश्लेषण किया गया है? तो शब्द शिक्षण विधि। सबसे पहले शब्द शिक्षण विधि में ध्वनि का वैज्ञानिक विश्लेषण किया गया है। संस्कृत शिक्षण के कितने स्तर होते हैं? तो संस्कृत शिक्षण के आपके तीन स्तर होते हैं। पहला प्रारंभिक स्तर, दूसरा मध्य स्तर, उसके बाद तीसरा उच्च स्तर। और आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है, वेदांगों की संख्या कितनी है? तो वेदांगों की संख्या आपकी है छः। तो फ्रेंड्स, ये थे आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।